अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। आज आपके साथ मैं Bihar का फेमस makuti की recipe मैं शेयर करने वाली हूँ। बीबी ये जो makuti की recipe है, जिस तरीके से शादी में बनाते हैं सेम प्रोसेस मैंने बनाया है और आप भी यही चीज़ फॉलो करेंगे तो आपकी makuti बिल्कुल परफेक्ट बनकर तैयार होगी और इसे खाने में बहुत ही टेस्टी और यम्मी लगता है दोस्तों। तो बिना टाइम वेस्ट किए हुए मैं चलती हूँ, इसे बनाना शुरू करती हूँ। makuti बनाने के लिए यहाँ पे मैंने 5 tbsp moong daal मैंने लिए हैं और इसे 4 से 5 पानी से मैंने वॉश करके आधे घंटे के लिए मैंने भिगो के रख दिया है। दाल भी अच्छी तरह से भीग चुका है। और यहाँ पे मैंने लॉन्ग राइस लिए हैं बासमती वाले, आप चाहे तो छोटे दाने वाले जो चावल होते हैं वो भी ले सकते हैं। 2 टीस्पून मैंने चावल लिए हैं, मतलब दाल ज़्यादा क्वांटिटी में रहेंगे और चावल उससे जस्ट कम रहेंगे। 5 टीस्पून इसीलिए हैं तो 2 टीस्पून मैंने चावल लिए हैं। तो अब मैं इसे कुकर में गला लेती हूँ। तो यहाँ मैंने कुकर ले लिया है और सारे दाल और चावल को मैं इसमें डाल दूँगी। अब मैं इसमें पानी डालूँगी। पानी मैंने हिसाब से डाला है, मतलब जितने दाल चावल है उसका दुगना मैंने पानी ऐड किया है। और इसे लीड लगा के 3 विसल आने तक इसे हम पकाएंगे। दोस्तों देख सकते हैं मैंने पानी इतना हिसाब से मैंने इसमें डाला था, बिल्कुल ना पतली है ना ज़्यादा ड्राई हो चुका है, बहुत अच्छी तरह से वो गल चुका है। अब मैं और मैं इसे अच्छी तरह से फेंट लेंगे क्योंकि दाल चावल के बिल्कुल टुकड़े नहीं रहने चाहिए। और आपके पास पोटैटो मैशर है तो पोटैटो मैशर से आप फेंट लें।
makuti बनाने के लिए यहाँ पे मैंने 1.5 लीटर दूध मैंने लिया है, ये फुल फैट मिल्क है। और यहाँ पे मैंने चीनी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग मैंने लिया है, आप अपने हिसाब से डालें। अगर आपको मीठा ज़्यादा पसंद है तो आप उसमें और भी ऐड कर सकती हैं। और यहाँ पे मैंने मावा लिया है, मावा 100 ग्राम है, ये वाइट मावा है।
और यहाँ पे मैंने 20 काजू लिए थे जिसको मैंने ड्राई रोस्ट करके इसको मैंने क्रश कर लिया है। और यहाँ पे मैंने केवड़ा एसेंस लिया है। तो चलते सबसे पहले मैं दूध को बॉईल कर लेती हूँ। दूध को मैंने चूल्हे पे रख दिया है बॉयल होने के लिए।
तो देख सकते हैं दूध में उबाल आ चुकी है, तो चम्मच की हेल्प से हम इसे जो क्रीम ऊपर आ जा रहा है तो दूध में हम मिला देंगे और इसे तब तक इसे बॉयल करेंगे थोड़ा सा रिड्यूस होने तक और दूध थोड़ी सी गाढ़ी हो जाने तक इसे हम बॉयल करेंगे। इसे अब हम लो फ्लेम पर बॉयल होने देंगे।
आप देख सकते हैं दूध अच्छी तरह से बॉयल हो गई है, दूध थोड़ी सी गाढ़ी भी हो गई है और रिड्यूस भी हो चुका है। और जो जितने भी क्रीम पतीले में लग रहे थे इसको मैंने चम्मच की हेल्प से खुरोच के दूध में मैंने मिला दिया है।
अब इसके बाद फ्लेम को मैं लो रखूँगी और जो दाल का मैंने मिक्सचर रेडी किया है सारा इसमें मैं डाल दूँगी। और इसको डालने के बाद इसको अच्छी तरह से पहले तक मिला दे, बिल्कुल लम्स नहीं होना चाहिए। अब मैं इसकी फ्लेम को हाई रखा है और हाई फ्लेम पर लगातार चलाते जाना है कि जो दाल चावल अच्छी तरह से मिल जाना चाहिए। तो देख सकते हैं दाल चावल अच्छी तरह से तो मिल चुके हैं। अब इस पॉइंट पे मैं डालूँगी थोड़े से फूड कलर मैंने डाले हैं, इससे कलर बहुत ही प्यारा लगता है। अगर आपके पास केसर के धागे हैं तो दूध में करके उसके भी कलर दे सकते हैं। इसे लगातार चलाते ही जाना है, बिल्कुल हाथ को रोकना नहीं है। इसके बाद जो मैंने Ingredients रखे हैं सारा इसमें ऐड कर देंगे। तो इसके बाद मैं मावा ऐड कर रही हूँ। अब चीनी ऐड कर देंगे और इसे लगातार चलाते ही जाना है। बॉटम से टच करते हुए आप इसे चलाएं। फ्लेम को मैंने अभी तक मीडियम रखा है क्योंकि हाई फ्लेम पे करते तो बहुत ज़्यादा ही ओवरफ्लो हो जाता है। टेस्ट करके मैंने देख लिया थोड़ी सी और चीनी इसमें चाहिए, तो इसलिए मैंने दोबारा फिर से मैं चीनी इसमें दे रही हूँ। सॉरी गाइस, जब मैं पतीली को दूसरी पतीली में ट्रांसफ़र कर रही थी वो शूट नहीं हो पाया। एक्चुअली क्या है कि जब मैं उसे चला रही थी तो हल्की सी मुझे स्मेल लगी, पर वो पूरा जला नहीं है। मुझे लगा कि कुछ डाउट लगा, तब मैंने इस पतीली में ट्रांसफ़र कर दिया। और देख सकते हैं बहुत अच्छी तरह से इसका टेस्ट आया, अच्छी खुशबू लग रही है। तो अब इसके बाद जो बाकी के Ingredients है वो मैं ऐड कर देती हूँ। लास्ट बचे थे वो काजू जो मैंने ड्राई रोस्ट करके ही रखे थे वो मैं डाल दे रही हूँ, और केवड़ा एसेंस भी मैंने डाल दिया है। अब इन सबको अच्छी तरह से मैं मिला दूँगी। makuti को सिर्फ तीन से चार मिनट के लिए और हम इसे पकाएंगे। इसकी कंसिस्टेंसी कितनी रखनी वो मैं आपको बता देती हूँ। इसे ज़्यादा ड्राई नहीं करना है क्योंकि ठंडा होने के बाद भी वो खुद ही गाढ़ा हो जाएगा। तो कितने हिसाब पे रखना वो मैं आपको बता देती हूँ। दोस्तों makuti हमारी बनकर एकदम रेडी हो चुकी है। जिस तरीके से शादी में लोग बनाते हैं सेम प्रोसेस से मैंने ये बनाया है makuti. और एक बात और मैं बता देती हूँ, जब मैं शादी में जाती हूँ तो सबसे ज़्यादा मेरा डिमांड रहता है makuti खाने का, कि ये नहीं रहता लगता है कि मेरा खाना कंप्लीट ही नहीं होता। मुझे बहुत ही पसंद पड़ता है makuti की रेसिपी। और देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल इसी तरीके से रखना है क्योंकि ठंडा हो जाने के बाद वो खुद ही गाढ़ी हो जाती है। तो अब मैं इसे सर्व कर लेती हूँ। दोस्तों I hope आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर से लाइक करें और अपनी फैमिली फ्रेंड के साथ भी शेयर करें। और मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। और कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर बताएं कि makuti की रेसिपी कैसी लगी है।
दोस्तों, आप मुझे एक लाइक और सब्सक्राइब करते हैं तो मुझे मोटिवेशन मिलेगी और मैं चाहूँगी कि अच्छी से अच्छी रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करूँ। दोस्तों, मुझे आपकी सपोर्ट की बहुत ही ज़रूरत है दोस्तों, और मैं आपके साथ मिलती हूँ एक न्यू रेसिपी के साथ। दुआ में याद रखना। खुदा हाफिज़। Thanks for watching.